स्वस्थ जीवन के लिए हकीम सुलेमान खान अतिया हर्ब्स www.atiyaherbs.com।
आज हम आपको ऐसे पांच बड़े कारण बताएंगे जो ये साबित करते हैं कि इस लोकसभा चुनाव में अगर BJP की सीटें गिरी हैं तो इसके पीछे सिर्फ एक ही चेहरा है, Amit Shah. अभी तक तो आप यही समझते थे, जानते थे और यही आपको पता था कि Amit Shah चाणक्य की भूमिका निभाते हैं। Amit Shah जहां जाते हैं वहां BJP चुनाव नहीं हारती। लेकिन Amit Shah ने पिछले पांच सालों में जो प्लानिंग की, संगठन के लिए जो काम किया और जिन जिन स्टेट में Amit Shah ने ऑपरेशन लोटस चलाया, उसने BJP की हार की पूरी कहानी लिखी। और सिर्फ ऑपरेशन लोटस ही नहीं, बल्कि Amit Shah की एक और रणनीति, एक और पॉलिसी BJP के लिए बैकफायर कर गई और सबसे बड़े स्टेट यानी कि उत्तर प्रदेश में भी BJP को भारी नुकसान उठाना पड़ा। अगर उत्तर प्रदेश में कोई भी योगी को हार का जिम्मेदार मानता है तो हम आज आपके सामने कुछ ऐसे फैक्ट्स रखेंगे जो आपके इस धारणा को बदल देंगे। योगी नहीं बल्कि Amit Shah की वजह से उत्तर प्रदेश में हार हुई, Bihar में हार हुई, राजस्थान में हार हुई, महाराष्ट्र में हार हुई और बाकी जो साउथ के स्टेट्स हैं जहां पर खाता तक नहीं खुला BJP का, जैसे कि तमिलनाडु, वहां पर अगर BJP हार गई तो Amit Shah की वजह से ही। क्योंकि जीत का अगर सारा क्रेडिट आप Amit Shah को देते हैं तो हार का भी क्रेडिट आपको Amit Shah को देना चाहिए। Amit Shah ने अब कौन कौन सी प्लानिंग की, ऐसी पांच गलतियां, बहुत ध्यान से सुनिएगा। Amit Shah को अब लगने लगा था कि वो वाकई में चाणक्य हैं। कई बार जब पत्रकार सवाल पूछते थे तो सीधा जवाब नहीं देते थे Amit Shah. कई बार पत्रकारों पर ऐसे चढ़ जाते थे जैसे कि लगता था कि पत्रकार उनके सामने कोई बच्चा हो और वो उनकी क्लास में पढ़ रहा हो। Amit Shah ने कौन, कौन सी बड़ी गलती थी, गलती की? सबसे पहले आप देखिए, महाराष्ट्र से शुरू करते हैं। महाराष्ट्र में Amit Shah ने ऑपरेशन लोटस चलाया। ऑपरेशन लोटस चलाया तो दो पार्टियों को तोड़ा उन्होंने। पहला शिवसेना को तोड़ा, दो गुट टूटे, उद्धव शिवसेना और शिंदे शिवसेना। फायदा क्या हुआ? सिंपैथी, जो कि बाला साहब की, मतलब बाला साहब की राजनीति की लाइन थी, शिंदे उस लाइन को पकड़कर चलने की कोशिश कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे, कर नहीं पाए। शिंदे साहब बाला साहब का नाम अपने साथ तो रखे हुए थे, पार्टी के पोस्टर, झंडे में बाला साहब का चेहरा तो था, लेकिन वो बाला साहब वाली लाइन पर नहीं चल पाए, जो शुद्ध रूप से मतलब एग्रेसिव हिंदुत्व की तरफ इशारा करता है, वो शिंदे साहब में नहीं नजर आया। उनको भले चीफ मिनिस्टर का चेहरा बना दिया गया, लेकिन ऐसा लोगों में एक मैसेज गया कि BJP इस दाव से कुछ अच्छा नहीं कर रही, बल्कि एक ऐसे चीफ मिनिस्टर को चुन रही है जो एक रबर स्टाम्प की तरह काम करेगा, और ये बैकफायर कर गया। महाराष्ट्र में कुछ और गलतियां हुई।
शरद शरद पवार को लेकर एक सिंपैथी है महाराष्ट्र में, एक सहानुभूति रहती है लोगों में। जब दो मुझे याद है कि 2020-21 में जब महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के आ, का दौर चल रहा था 2019-20 में, उस दौरान शरद पवार की एक तस्वीर सामने आई जिसमें वो भींग रहे थे, भींगते हुए मंच से भाषण दे रहे हैं और हजारों लोग उनको सुन रहे थे। शरद पवार, लोगों ने कहा कि क्या जोश है, अठहत्तर अस्सी साल में कोई आदमी इस तरह से भाषण दे रहा है, वो भी बारिश में भींगते हुए। उस दौरान शरद पवार किंग मेकर की भूमिका में आए। किंग मेकर की भूमिका में, अगर मैं गलत नहीं हूं तो करीब 32 विधानसभा की सीटें आई थी शरद पवार को, और उन सीटों के दम पर शरद पवार किंग मेकर बन गए। उसके बाद क्या हुआ, शरद पवार की पार्टी को ऑपरेशन लोटस चलाने के बाद तोड़ दिया गया, दो हिस्सों में तोड़ दिया गया। सिर्फ शरद पवार की पार्टी नहीं टूटी, उनके परिवार को दो हिस्सों में बांट दिया गया। जब 2020 में नतीजे आए थे, मतलब सरकार गठन हो रहा था 2019 में ही, जब सरकार गठन हो रहा था उस दौरान क्या हुआ, रातों रात अजित पवार अपने चाचा शरद पवार को छोड़कर चले गए। और किसके साथ? देवेंद्र, पता चल रहा है कि वो चुप चुप तरीके से आधी रात को शपथ ग्रहण चल रहा है। कहां? तो राज्यपाल के हाउस में, राज्यपाल के घर में शपथ ग्रहण हो गया। पता चला अजित पवार अपने चाचा को छोड़ चुके हैं। फिर अजित पवार ने दावा किया कि सारे विधायक उनके साथ हैं, लेकिन विधायक नहीं गए, मीटिंग हुई, विधायक नहीं गए, अजित पवार ने इस्तीफा दिया, फिर महाविकास अघाड़ी की सरकार बनी। लेकिन यहां गलती कर गए थे Amit Shah. उसके बाद BJP को लगा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। BJP ने फिर दो साल बाद ऑपरेशन लोटस चलाया। ऑपरेशन लोटस चला तो महाविकास अघाड़ी की सरकार गिर गई, उद्धव ठाकरे चीफ मिनिस्टर नहीं रहे। लेकिन 2022 में यह सरकार गिर गई थी। लेकिन इसके साथ क्या हुआ, एनसीपी जब टूटा, एनसीपी में जब बिखराव हुआ, जब अजित पवार अलग हो गए, शरद पवार अलग हो गए, अजित पवार के ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप थे, उन भ्रष्टाचार के आरोपों से रातों रात वो मुक्त हो गए, तो लोगों के भीतर एक मैसेज गया कि BJP सचमुच वॉशिंग मशीन बन चुकी है। जितने दागी काले कारनामे वाले नेता आते हैं वो रातों रात इस वॉशिंग मशीन में धुल जाते हैं। और यही वजह रही कि महाराष्ट्र में BJP दहाई का आंकड़ा भी नहीं छू पाई। अगर मैं गलत नहीं हूं तो BJP की शायद वहां पे 9 सीटें हैं। BJP को यह नुकसान इसलिए हो रहा है महाराष्ट्र में क्योंकि BJP ने जो मराठी अस्मिता की बात करने वाले लोग थे या मराठी अस्मिता की बात करने की जगह उसने तोड़फोड़ मचाना शुरू किया। और यह सारी प्लानिंग कहां से हुई? जेपी नड्डा नाम के अध्यक्ष थे, काम कर रहे थे Amit Shah. ऐसा दावा किया जाता है कई जानकारों की तरफ से, इसकी चर्चाएं अक्सर होती रहती हैं, कई डिबेट्स में इसकी चर्चा हुई। तो Amit Shah सबसे पहले यहां दोषी बन गए। अब जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ उत्तर प्रदेश में, बहुत ध्यान से सुनिएगा। उत्तर प्रदेश में नुकसान की वजह नरेंद्र Modi और योगी में कोई दुराव नहीं, मतलब कोई बिखराव या अलगाव नहीं है, लेकिन अलगाव है कहां?
अलगाव तब से शुरू हुआ जब Amit Shah BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष हुआ करते थे, तभी से शुरू हुआ। यानी साल 2017 में जब Yogi Adityanath को उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया, उसके बाद से, मुख्यमंत्री बनने के बाद से Amit Shah ने यह सोचा कि योगी भी रबर स्टाम्प बन जाएँगे, लेकिन ऐसा योगी ने किया नहीं। अब वहाँ से Amit Shah और योगी के बीच 36 का आंकड़ा कहा जाता है, ऐसा दावा किया जाता है कि शुरू हो गया। लेकिन लोगों ने इसको तब चरम पर पहुँचते हुए देखा जब Amit Shah देश के गृह मंत्री बन गए। 2019 में चुनाव हुआ, मंत्रिमंडल विस्तार हुआ, Amit Shah गृह मंत्री बन गए। Amit Shah को फिर आप आ, मतलब सरकार की ज़िम्मेदारी संभालनी मिल गई और अध्यक्ष बन गए जेपी नड्डा। उस समय 2021 में Amit Shah और योगी के बीच का जो झगड़ा था, ये ये भी जानकार कहते हैं, कई सीनियर पत्रकारों से हमने कहते हुए सुना है कि दोनों के बीच इतना तेज झगड़ा हुआ कि उत्तर प्रदेश में जो पार्टी का हैंडल था, सारे जो फेसबुक हैंडल, ट्विटर हैंडल, जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स थे, वहाँ से Amit Shah को गायब कर दिया गया रातों रात। रातों रात उनके पोस्टर्स बदल दिए गए। उत्तर प्रदेश में अब की बार करीब ऐसा पचास लोगों का नाम मतलब प्रदेश इकाई की तरफ़ से दिल्ली इकाई को भेजा गया था, लेकिन उनमें से मतलब सारे नामों को, ऑलमोस्ट सारे नामों को काटकर उन्हीं चेहरों पर ज़्यादा भरोसा किया गया जो पहले से भी चुनाव लड़ रहे थे। मतलब पहले वो चुनाव लड़ चुके थे, दो दो बार, तीन तीन बार वो चुनाव लड़ चुके थे, उन्हीं चेहरों पर भरोसा किया गया। एंटी इनकम्बेंसी थी। उत्तर प्रदेश ने बताया दिल्ली को, दिल्ली ने सुना नहीं। कहा जाता है कि इस दिल्ली में सुनवाई नहीं हुई उत्तर प्रदेश की, इसके पीछे भी Amit Shah का भी सबसे बड़ा रोल है। सिर्फ़ यही नहीं, राजस्थान राजस्थान में क्यों हारे? अब देखिए, राजस्थान में एक जो बड़ा नाम सामने आ रहा है, राहुल कस्वां का। राजस्थान की तरफ़ से एक लिस्ट, जैसे हर प्रदेश की एक लिस्ट जाती है दिल्ली में, राजस्थान ने भी एक लिस्ट भेजा। चूरू लोकसभा की सीट है जो BJP हार गई, राहुल कस्वां वहाँ से जीत गए हैं। राहुल कस्वां का नाम भेजा गया था, दिल्ली ने उस नाम को काट दिया। अब उसमें बहुत सारे, बहुत सारी बातें थी। राहुल कस्वां, कुछ लोग कहते थे कि वो वसुंधरा गुट के हैं, कुछ लोग ये मानते थे कि जो उस समय के प्रदेश अध्यक्ष हैं उनके गुट के हैं। और इसी बीच देखिए राजेंद्र राठौड़, राजेंद्र राठौड़ और राहुल कस्वां के बीच 36 का आंकड़ा था। राजेंद्र राठौड़ ने वहाँ वीटो पावर लगा दिया, राहुल कस्वां का टिकट काट दिया गया, वो चुनाव लड़ने उतरे पार्टी के खिलाफ और पार्टी के खिलाफ वो चुनाव जीत गए। राहुल कस्वां के खिलाफ बयानबाजी हुई, अनर्गल भाषा का इस्तेमाल हुआ। मतलब पार्टी ये समझ नहीं पाई कि कौन किसके गुट का है, किसको टिकट देने से किसको नाराज किया जाएगा। जाटों की नाराजगी राजस्थान में भाप नहीं पाई पार्टी, गुर्जरों की नाराजगी भाप नहीं पाई, पिछड़ों दलितों की नाराजगी भाप नहीं पाई। सिर्फ वसुंधरा की नाराजगी से कुछ फर्क नहीं पड़ा, लेकिन जो बड़े पैमाने पर, बड़ी तादाद में ग्राउंड लेवल पर जो जातियों की नाराजगी थी, बिरादरी की नाराजगी थी, उसे BJP भांप नहीं पाई, इसलिए टिकट बंटवारे में चूक कर गई। और यहां भी चूक क्यों हुई? क्योंकि कहा जाता है कि तब Amit Shah इस जिद पर अड़ गए थे कि उनकी जो प्लानिंग है वो 400 सीटें, मतलब 370 सीटों के आसपास NDA गठबंधन को पहुंचा सकता है। जो ये उनका रवैया था, जो अड़ने का, जो उनके अड़ने की वजह से कहा जा रहा है कि राजस्थान में भी BJP भारी नुकसान में चली गई, करीब 18 सीटों पर वहां पर BJP को नुकसान उठाना पड़ा। तो ये राजस्थान में भी हार की सबसे बड़ी वजह रही। तमिलनाडु का आप जिक्र कर लेते या दक्षिण भारत का ही आप जिक्र कर रही हैं। दक्षिण भारत में तमिलनाडु जैसे स्टेट में जहां BJP के लिए उम्मीद की जा रही थी कि इस बार कुछ अच्छा रिजल्ट आएगा, वहां भी नहीं हुआ। इसके पीछे वजह यह थी कि ज्यादातर लोग आयातित थे, दूसरी पार्टियों से आए या रातों रात आईएएस आईपीएस थे, रातों रात आए और पार्टी ने उन्हें चुनाव मैदान में उतार दिया। नतीजा कि वो रिजल्ट गेन नहीं कर पाए, वो लोगों की सहानुभूति और उस सहानुभूति को वोटों में तब्दील नहीं कर पाए। नतीजा ये कि वो चुनाव हार गए। ये जो तमाम वजहें थी, इसने BJP के संगठन के भीतर कितना अलगाव है इसका एक प्रमाण पेश कर दिया है। और सिर्फ कहा जा रहा है कि सिर्फ ये अलगाव गुजरात जैसे स्टेट में, अब देखिए गुजरात जैसे स्टेट में अगर कांग्रेस वहां खाता खोल लेती है तो भी ये Amit Shah की सबसे बड़ी हार है, Modi की हार है। गुजरात में किसी को यकीन नहीं था कि खाता भी खुल पाएगा कांग्रेस का। लोग तो ये मान बैठे थे कि कांग्रेस मुक्त गुजरात हो चुका है। 2019 में लोगों ने इसकी तस्वीर देखी। इसके अलावा जब 2023 में वहां पर विधानसभा के नतीजे आए, वहां भी लोगों ने उसकी तस्वीर देखी थी। लोगों को ये भरोसा हो गया था कि अब कांग्रेस मुक्त गुजरात हो गया, लेकिन वहां भी कांग्रेस ने खाता खोल लिया। ये सारी जो प्लानिंग हुई वो Amit Shah उसे इंप्लीमेंट कर रहे थे। और एक जो सबसे बड़ी गलती हुई, वो गलती क्या हुई? Yogi Adityanath को ऐसा कई सीनियर पत्रकार दावा कर रहे हैं कि Yogi Adityanath को दिल्ली को ऐसा लगा कि Yogi Adityanath की यूपी में जरूरत नहीं है, उनको हटाने की सारी प्लानिंग बनाई गई, उसे ऑन पेपर तैयार किया गया और ऐसा लगा कि Yogi Adityanath ना भी प्रचार करे तब भी यूपी में 80 में से, मतलब ऐसा समझिए कि 90% स्ट्राइक रेट रहेगा BJP का। ये दिल्ली मान चुका था और नतीजा यही रहा कि इसी गलतफहमी के चक्कर में उत्तर प्रदेश में सबसे करारी हार BJP को झेलनी पड़ी। Yogi Adityanath को उत्तर प्रदेश के बाहर ज्यादातर चुनाव प्रचार में फंसाया गया, वहां पर लगाए रखा गया। उत्तर प्रदेश के ज्यादातर जगहों पर जहां योगी को पता था कि उम्मीदवार नहीं बदलने से वहां एंटी इनकम्बेंसी की लहर सी आ गई है, वहां भी Yogi Adityanath जा नहीं पाए, वक्त नहीं दे पाए। Yogi Adityanath के बारे में उनके संगठन के लोग अब लिखने लगे हैं सोशल मीडिया पर, कहने लगे हैं सोशल मीडिया पर कि अगर योगी को कम से कम कैंपेन में ही उनकी चलने दी गई होती, मतलब योगी की चलने दी गई होती, तो शायद उत्तर प्रदेश में ऐसे नतीजे नहीं आते। वैसे आपके हिसाब से Amit Shah आपको कैसे लगते हैं और जो उनकी प्लानिंग है, क्या BJP की हार में आप उसका कोई रोल मानते हैं? आपका क्या सोचना हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर जरूर करिएगा।